ओम शंति आज 9 मार्च 2021 के मदूर महावाक्य है और आज की मुडली बाबा की है पढ़ाई को बाबा कहे पढ़ाई पढ़ना है और पढ़ाणा है पढ़ाई पढ़ना माना खुर्शार्थ करना क्योंकि बाबा हम बच्चों को कर्म योगी बनाता है कर्म सन्यासी नहीं बाबा ने फर्क बताया कि कर्म सन्यासी के मुख से क्या बोल निकलते और कर्म योगी क्या करता है तो बाबा कहे कर्म सन्यासी जो होते हैं वो ड्रामा पर आधारित हो जाते कि ड्रामा में होगा सो मिल जाएगा तो पुर्शार्थ में नहीं मानते हैं उसको कहा जाता कर्म सन्यासी और कर्म योगी पुर्शार्थ में मानते हैं वो उंच पद पाने का पुर्शार्थ करते हैं पढ़ाई करते हैं और साथ ही साथ बाप दादा की श्रीमत पर चलते हैं। सुनते हैं बाबा के मदूर महावाक्य, ओम शांती, मीठे बच्चे, चुप रहना भी बहुत बड़ा गुण है। तुम चुप रहकर बाप को याद करते रहो, तो बहुत कमाई जमा कर लेगे। प्रश्न है, कौन से बोल कर्म सन्यासी को सिद्ध करते हैं? वह बोल तुम नहीं बोल सकते हैं। उत्तर है, ड्रामा में होगा तो कर लेंगे। बाबा कहते, यह तो कर्म सन्यास हो गया। तुम्हे कर्म तो अवश्य करना है, बिना पुर्शार्थ के तो पानी भी नहीं मिल सकता। इसलिए ड्रामा कहकर छोड नहीं देना है, नई राजधानी में उच पद पाना है, तो खूब पुर्शार्थ करो। ओम शर्थी, पहले पहले बच्चों को साउधानी मिलती है, क्या साउधानी मिलती है? बात को याद करो और वर्से को याद करो। मन मना भक्त यह अक्षर भी व्यास ने लिखा है, गीता में दो बार यह अक्षर आता है। संस्कृत में तो बात ने समझाया नहीं है, बात तो हिंदी में ही समझाते हैं। बच्चों को कहते हैं कि बात को और वर्से को याद करो। यह सहज अक्षर है कि हे बच्चों मुझ बात को याद करो। लौकिक बाप ऐसे नहीं कहेंगे कि हे बच्चों मुझ अपने बात को याद करो। यह है नई बात। बाप कहते हैं हे बच्चों मुझ अपने निराकार बाप को याद करो। यह भी बच्चे समझते हैं। रुहानी बाप हम रूहों से बात करते हैं। घड़ी घड़ी बच्चों को कहना कि बाप को याद करो यह शोबता नहीं है। तब ही विकर्म विनाश होंगे। बच्चों को निरंतर याद करने की कोशिश करनी पड़े। इस समय कोई निरन्तर याद कर न सके ताइम लगता है अब यास्ट चाहिए इसलिए बाबा कहे ताइम लगता है यहाँ बाबा कहते हैं मैं भी निरन्तर याद नहीं कर सकता हूँ ब्रमा बाबा भी अपना अनुबो बताते कि मैं भी निरंतर याद नहीं कर सकता हूं। वह अवस्था पिछारी में ठहरेगी। तुम बच्चों को पहले पुर्शार्थ बाप को याद करने का ही करना है। सबसे पहला पहला पुर्शार्थ ही यह है कि बाप को याद करना। ये स्थापना होती है दैवी राजधाने की और जो धर्म स्थापन करते उसमें कोई डिफिकल्टी नहीं होती है क्योंकि वो तो उपर से आये अपना धर्म स्थापन किया पीछे आत्में नीचे उतरते जाती है यहां तो बाबा को धर्म स्थापना के साथ सब को सद गती में ले जाना है तो इसलिए बाबा के पिछाड़ी कोई आत्मा ही उतरने वाली नहीं है यहां की बिगडिवी आत्माव को ही बाबा को स्रेश्ट गती में ले जाना है सुधारना है तो इसलिए बाबक कहे और धर्म स्थापन करते उसमें कोई difficulty नहीं है उनके पिछाड़ी आते ही रहते हैं यहां देवी देवता धर्म वाले जो है उनको ज्यान से उठाना पड़ता है महनत लगती है गीता भागवत शास्त्रों में यह नहीं है कि बात संगम पर राजधानी स्थापन करते हैं गीता में लिखा है कि पांडव पहाड़ों पर चले गए प्रले हुई आधी-आधी वास्तों में यह बात तो है नहीं है तुम अब पढ़ रहे हो भविश्य 21 जन्मों के लिए और स्कूल में यहां के लिए ही पढ़ाते हैं और स्कूलों में तो जो पढ़ाई होती है पद होता है वो यहां के लिए इसी दुनिया के लिए होता है तो और स्कूलों में यहां के लिए ही पढ़ाते हैं सादू संद आधी जो भी है वह भविश्य के लिए ही पढ़ाते हैं क्योंकि वह समझते हैं हम शरीत छोड मुक्तिधाम में चले जाएंगे ब्रह्म में लीन हो जाएंगे आत्मा परमात्मा में मिल जाएगी तो वह भी हुआ भविश्य के लिए, सारा पुर्शार्थ उनका भविश्य के लिए, परन्तों भविश्य के लिए पढ़ाने वाला एक ही रुहानी बात है, दूसरा कोई नहीं, गाया हुआ भी है, सर्व का सद्गती दाता एक ही है, वह तो सब अयत्थार्थ हो जाता है, बाप ही आकर समझाते हैं, वह भी साधना करते रहते हैं, ब्रह्म में लीन होने की साधना है अयत्थार्थ, लीन तो किसी को होना नहीं है, ब्रह्म महतत्व कोई भगवान नहीं है, यह सब है रौंग, जूट खंड में है, सब जूट बोलने वाले, सच खंड में है, सब सत् तुम जानते हो सचखंड भारत में था, अब जूटखंड है, बाप भी भारत में ही आते हैं, शिव जैनती मनाते हैं, परंतु यह थोड़ी जानते कि शिव ने आकर भारत को सचखंड बनाया है, वह समझते हैं, आता ही नहीं है, वो नाम रूप से न्यारा है सिर्फ महिमा जो गाते हैं पतीत पावन ज्यान का सागर सो ऐसे ही तोते मिसल कह देते हैं परिचे कुछ भी नहीं बाप ही आकर समझाते हैं कृष्ण जैनती मनाते हैं गीता जैनती भी है कहते हैं कृष्ण ने आकर गीता सुनाई शिव जैन्ती के लिए इसको पता नहीं कि शिव क्या आकर करते हैं आएंगे भी कैसे जबकि कहते हैं नामरुप से न्यारा है बाप कहते हैं मैं ही बैठ बच्चों को समझाता हूँ फिर यह ज्यान प्राय लोग हो जाता है बाप खुद बतलाते हैं कि मैं आकर भारत को फिर से स्वर्ग बनाता हूँ कोई तो पतीत पावन होगा ना मुक्य भारत की ही बात है भारत ही पतीत है पतीत पावन को भी भारत में ही पुकारते हैं खुद कहते हैं विश्व में शैतान का राच्य चल रहा है, बॉम्स आदी बनाते रहते हैं, उनसे विनाश होना है, तैयारियां कर रहे हैं, जैसे वह रावन के प्रेरित की उपवे हैं, रावन का राच्य कब खलास होगा, भारतवासी कहेंगे, बाप कहते हैं, मुझे याद करो, यह अक्षर दूसरा कोई कहना सके, बाप ही कहते हैं, मुझे याद करो, तो खाद निकलेगी, तुम सतो प्रदान थे, अब तुम्हारी आत्मा में खाद पड़ी है, वह याद से ही निकलेगी, इनको याद की यात्रा कहा जाता है, मैं ही पतीत पावन हूँ, मुझे याद करने से तुम्हारे भी कर्म विनाश होंगे, इनको योग अगनी कहा जाता है, सोने को आग में डाल कर उन से किचड़ा निकालते हैं, फिर सोने में खाद डालने लिए भी आग में डालते हैं, बाप कहते हैं, वह है काम चिता, सोना को यूरिफाइ करना है, तो भी आग में डालते हैं, खाद जला देते हैं, और फिर सोने में जब खाद डालनी हैं, तभी भी उसको नरम करेंगे, तभी तो मिक्स होंगी, तो इस तरह बाबा कहें, काम चिता पर बैठने से शुद्धी आ जाती है, और ज्यान चिता पर बैठने से शुद्धी करन हो जाता है, तो बाब कहते हैं, वह है काम चिता, यह है ज्यान चिता, इस योग अगनी से खाद निकलेगी, और तुम कृष्ण पुरी में जाने के लायक बनेगे, कृष्ण जैनती पर कृष्ण को बुलाते हैं, तुम जानते हो कृष्ण को भी बाब से वर्सा मिलता है, कृष्ण स्वर्ग का मलिक था, बाब ने कृष्ण को यह पद दिया, राधे कृष्ण ही फिर लक्ष्मी नारायन बनते हैं, राधे कृष्ण का जन्म दिन मनाते हैं, लक्ष्मी नारायन का किसको पता नहीं, लक्ष्मी नारायन इतने उच्छ, उ और होगी समझाना है पहले पहले पूछना है गीता में जो कहा है मा में कम याद करो यह किस ने कहा है वो समझते हैं कृष्ण ने कहा है तुम समझते हो भगवान नेराकार है उनसे ही उंच उनसे ही उंच अर्थात स्रेष्ट मत मिलती है भगवान से ही हम सभी को स्रेश्ट मत मिल दी है उच्टे उच्परम्पिता परमात्मा ही है उनकी ही जरूर स्रेश्ट ते स्रेश्ट मत हुई उस एक की श्रीमत से ही सर्वती सद्गती होती है गीता का भगवान ब्रह्मा विश्नु शंकर को भी नहीं कह सकते है वह फिर शरीरधारी सी कृष्ण को कह देते तो इससे सिद्ध है कहां भूल है जरूर। तुम समझते हो मनुष्य की बड़ी भूल है, राजयोक तो बाप ने सिखाया है, वही पतित पावन है, बड़ी भारी भारी जो भूले है उन पर जोर दे रहा है। एक तो इश्वर को सर्व्यापी कहना, दूसरा फिर गीता का वगवान कृष्ण को कहना, कल्प लाखो वर्ष का कहना, ये बड़ी भारी भूले हैं, कल्प लाखो वर्ष का हो नहीं सकता है। परमात्म सर्व्यापी हो नहीं सकता, कहते हैं वो प्रेणा से सब कुछ करते हैं। परन्तु नहीं, प्रेणा से थोड़ी पावन बना देंगे। ये तो बाप बैड सन्मुक समझाते हैं। क्या समझाते हैं? मा में कम याद करो, प्रेणा अक्षर रॉंग है, भल कहा जाता है, शंकर की प्रेणा से बॉम्स आधी बनाते हैं। परन्तु यह ड्रामा में सारी नून है। इस यग्य से ही यह विनाश ज्वाला निकली है। प्रेणा नहीं करते हैं। वास्तों में भावा कहें, प्रेणा नहीं करते हैं। यह तो विनाश अर्थ निमित बने हैं। ब्रामा में नूद है, शिव बाबा का ही सारा पाठ है, उनके बाद फिर पाठ है ब्रह्मा विश्नु शंकर का, शिव बाबा के बाद फिर सारा पाठ है ब्रह्मा विश्नु शंकर का, ब्रह्मा ब्रामन रचते हैं, वही फिर विश्नु पुरी के मालिक बनते हैं, फिर 84 जन्म का चक्र लगाकर तुम आकर ब्रम्ह वन्शी बने हो। लक्षमी नारायन सो फिर आकर ब्रम्ह सरस्वती बनते हैं। यह भी समझाया है कि इन द्वारा एडॉप्ट करते हैं इसलिए इसको बड़ी मुम्मा कहते हैं। वो फिर निमित बनीवी हैं। कलश माताओं को दिया जाता है। सबसे बड़ी सितार सरस्वती को दी है। सबसे तीखी हैं बागी सितार वा बाज़ा आदे कुछ है नहीं। सरस्वती की ज्यान-मुर्ली अच्छी थी। सितार मना सरसोती की ज्यान मुरी अच्छी थी, महिमा उनकी अच्छी थी, नाम तो बहुत डाल दिये हैं, देवियों की पूजा होती हैं, तुम अभी जानते हो हम ही यहां पूचे बनते हैं, फिर पुजारी बन अपनी ही पूजा करेंगे, अभी हम ब्राम्मन है, फिर हम ही पूजे देवी देवता बनेगे, यथा राजा रानी तथा प्रजा, देवियों में जो उच पद पाते हैं, तो मंदिर भी उन्हों के बहुत बनते हैं, नाम बाला भी उन्हों का होता है, जो अच्छी रिती पढ़ते पढ़ाते हैं, तो अब तुम जानते हो, पूजे सूर्य वन्शी देवी देवता जो थे वही पूजारी फिर भगत बनते हैं, आपे ही पूजे आपे ही पूजारी के सेड़ी बहुत अच्छी रिती समझाते हैं, सेड़ी के अंदर बहुत अच्छी में सारी नौलेज है 84 जन्म की सीरी भारतवासी चड़ते उतरते हैं उन्हों के 84 जन्म है फूज यत्थे फिर हम पुजारी बने हम सो सो हम का अर्थ भी तुमने बहुत अच्छी तरह समझा है आत्म परमात्म हो न सके बात ने हम सो सो हम का अर्थ समझाया है हम सो देवता सो क्षात्रिय सो वैश्य शुशूद्र सो भ्रामन हम सो का दूसरा कोई अर्थ है नहीं पूज्य पुजारी भी भारतवासी ही बनते हैं और धर्म में कोई पूज्य पुजारी नहीं बनते हैं तुम ही सूर्य वन्शी चंद्रवन्शी बनते को समझाने कितनी अच्छी मिली है हम सो देवी देवता थे हम आत्मा निर्मान धाम में रहने वाली है यह चक्र फिरता रहता है जब दुख सामने आता है, तो बाप को याद करते हैं मैं दुख के समय ही आकर सृष्ष्टी को बदलता हूं ऐसे नहीं, कि नई सृष्ष्ष्टी रचता हूं नहीं, पुरानी को नया बनाने मैं आता हूं बाप आते ही है संगम पर अब नई दुनिया बन रही है, पुरानी खलास होनी है, यह है बेहत की बात, तुम तयार हो जाएंगे तो सारी राजधानी तयार हो जाएंगे, सारा मदार हमारे उपर है, तो बाबा के तुम तयार हो जाएंगे, तो सारी राजधानी तयार हो जाएंगे, कल्प कल्प जिन्होंने जो पद पाया है वो सनुसार पुर्शार्थ चलता रहता है ऐसे ने ड्रामा में जो पुर्शार्थ किया होगा सो होगा पुर्शार्थ करना होता है फिर कहा जाता है कल्प पहले भी ऐसे पुर्शार्थ किया था हमेशा पुर्शार्थ को बड़ा रखा जाता है प्रालब्त पर बैठ नहीं जाना है पुर्शार्थ बिगर प्रालब्त मिल न सके पुर्शार्थ करने बिगर पानी भी नहीं पी सकते पीने कभी तो पुर्शार्थ करना पड़ता है कर्म सन्यास अक्षर रौंग है बाब कहते हैं ग्रहस्त व्यवहार में भी रहो बाबा सब को यहां तो नहीं बिठा देंगे शर्णा गती गाई हुई है बठी बननी थी क्योंकि उन्हों को तंग किया गया तो आकर बाब के पास शर्ण ली शर्ण तो देनी पड़े ना शर्ण एक परमपिता परमात्मा की ही ली जाती है गुरू आदी की शर्ण नहीं ली जाती है जब बहुत दुख होता है तो तंग होकर आकर शर्ण लेते हैं गुरूं के पास कोई तंग होकर नहीं जाते हैं वहां तो ऐसे ही जाते हैं, तुम रावन से बहुत तंग हुए हूँ, बाबा कहें तुम रावन से बहुत तंग हुए, अब राम आया है रावन से छुडाने, वह तुम को शरण मिलेते हैं, तुम कहते हो बाबा हम आपके हैं, ग्रहस्त व्यवहार में रहते हैं भी शरण शि पर चलेंगे, बाप श्रीमत देते हैं, ग्रहस्त व्यवहार में रहते मुझे याद करो और सबकी याद छोड़ो, मेरी याद से ही विकर्म विनाश होंगे, सिर्फ शरण लेने की बात नहीं है, सारा मदार याद पर है, बाप के सिवाई ऐसा कोई समझा न सके, बच्चे समझते हैं, बाप के पास इतने लखों कहां आकर रहेंगे, प्रजा भी अपने अपने घर रहती है, राजा के पास थोड़ी रहती है, तो तुमको सिर्फ कहा जाता है, एक को याद करो, बाबा हम आपके हैं, कहा जाता है, एक को याद करो, बाबा हम आपके हैं, आप ही सेकंड में सदगती का वर्सा देने वाले हैं, राज योग सिखा कर राजाओं का राजा बनाते हैं, बाब कहते हैं, जिन्होंने कल्प पहले बाब से वर्सा लिया है, वही आकर लेंगे, पिछाडी तक सब को आकर बाब से वर्सा लेना है, अभी तुम पतीत होने के कारण अपने को देवता कहला नहीं सकते हैं, बाब सब बाते समझाते हैं, कहते हैं मेरे नूरे रतना, जब तुम सत्युग में आते हो, तो तुम बन बन से राजाई करते हो, औरों की तो जब व्रुद्धी हो, लाखों के अंदाज में हो, तब राजाई चले हैं, तुमको लड़ने करने की दरकार नहीं, तुम योग पल से बाग से वर्सा लेते हो, चुप रहकर सिर्फ बाग को और वर्से को याद करो, पिछाड़ी में तुम चुप रहेंगे, फिर यह चित्र आदी काम नहीं आएंगे, तुम हुश्यार हो जाएंगे, बाग कहते हैं सिर्फ मुझे याद करो तो भी कर्म विनाश होंगे, अ करो न करो, तुम्हारी मर्जी, कोई देधारी के नाम रुप में नहीं पसना है, बाप को याद करो तो अंत मते सुगती हो जाएगी, तुम मेरे पास आ जाएंगे, फुल पास होने वाले को राजाई मिलेगी, सारा मदार याद की यात्रा पर है, आगे चल, नए भी बहुत आगे निकलते जाएंगे, वर्दान है बाबा का नए बच्चो को कि आगे चल, नए भी बहुत आगे निकलते जाएंगे, अच्छा, मीचे मीचे सी किलदे बच्चो प्रती, मात पिता, बाप, दादा का यात्यार और गुड मॉर्निंग, रुखानी बाप की रुखानी आप दादा को यात्यार पुद मॉर्निंग और नमस्ते, नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, आज की मुर्ली से धाना के लिए मुख्य सार है, पहली पॉइंट, किसी देहधारी के नाम रुख में नहीं पसना है, एक बाप की श्रीमत पर चलकर, सदगती को पाना है चुक रहना है, दूसरी पॉइंट, भविश्य 21 जन्म के लिए अच्छी रिती पढ़ना और दूसरों को पढ़ाना है, पढ़ने और पढ़ाने से ही नाम बाला होगा, आज का बर्दान, अपने स्वस्वरूप और स्वदेश के स्वमान में स्थित रहने वाले मास्कर आज कल के बातावरन में हर आत्मा किसी न किसी बात के बंधन वश है, कोई तन के दुख के वशी भूत है, कोई संबंध के, कोई इच्छाओं के, कोई अपने दुखदाई संसकार स्वभाव के है, कोई प्रभूप्राक्ति न मिलने के कर, फुकारने चिलाने के दुख के वशिपूत। ऐसे दुख अशान्ती के वश आत्माईं अपने को लिबरेट करना चाहती है तो उन्हें दुख में जीवन से लिबरेट करने के लिए अपने स्वस्वरूप और स्वदेश के स्वमान में स्थित रह, रहम दिल बन, मास्टर लिबरेटर बनो, स्वस्वरूप स्वदेश के स्वमान में स्थित रह, रहम दिल बन, मास्टर लिबरेटर बनो, आज का स्लूगन है बाबा का, सदा अचल अडूल रहने के लिए एक रस्थिती के आसन पर विराजमान रहो, अच्छा, ओम शात्ति